दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में नर्सिंग पैरामेडिकल भर्ती 2023, नर्सिंग ऑफिसर,फार्मासिस्ट फाइनल सूची, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता होल्ड सूची पोस्टिंग, ओपी थाकन जी क्या कह रहे हैं सुन ली सुन लेते हैं इस वीडियो में। सुबह से आप लोगों ने खबर वायरल देखी होगी, एक छोटा सा बयान जो है ओपी थाकन साहब का वायरल किया जा रहा है, लेकिन हम आपको बताते हैं पूरी खबर क्या है, है ना। पूरी खबर आप लोग देखिए कौन से अखबार में आई थी, क्या कुछ खबर है। सबसे पहले बता दें दोस्तों, ये आज के राजस्थान पत्रिका में आई थी। कहाँ पे आई थी खबर? आज के राजस्थान पत्रिका अखबार में, ठीक है। राजस्थान पत्रिका भी कौन सा? सीकर वाला, ठीक है, सीकर संस्करण। जैसे नहीं होता अलवर भास्कर, जयपुर भास्कर, जयपुर पत्रिका, अलवर पत्रिका, है ना, दौसा पत्रिका, करौली पत्रिका, ऐसे सीकर वाला जो आता है ना, जिले की खबरें आती हैं वो वाला। तो सीकर वाले अखबार में, पत्रिका में, राजस्थान पत्रिका में ये खबर आई है। यह है कैसा रोजगार उत्सव, नौकरी के लिए बुलाया, स्वागत किट देकर भेज दिया। तो ये पत्रिका ने इस खबर को प्रमुखता से छापा है कि जिला मुख्यालयों पर हुए रोजगार उत्सव में नवचयनित एएनएम को भी बुलाया, लेकिन नौकरी अभी तक नहीं। तो अच्छी खबर यहाँ पर छापी है राजस्थान पत्रिका ने। धन्यवाद दूंगा मैं राजस्थान पत्रिका को, रिपोर्टर साहब को, कि उन्होंने ये खबर उठाई है प्रमुखता से, क्योंकि एएनएम्स को बुलाया गया था 17 सितंबर को। आप लोगों को याद होगा कि उस दिन रोजगार उत्सव मेला का आयोजन किया गया था और झूठी वाहवाही लूटी गई थी फोकट वाली, और उसमें सबको बुला करके बोल दिया कि साहब अब हमने नियुक्ति दे दी है। बेरोजगार बोले पुरानी भर्तियों के परिणाम तो ठीक, नई भर्तियों की विज्ञप्ति भी जारी कराए सरकार। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सरकार की ओर से ये आयोजित होने वाले रोजगार उत्सव भी बेरोजगारों को पूरी खुशियाँ नहीं दे पा रहे हैं। प्रदेश में पिछले दिनों हुए रोजगार उत्सव में सभी जिलों में सीफू के जरिए नवचयनित एएनएम अभ्यर्थियों को बुलाया गया, लेकिन नौकरी के बजाय स्वागत किट देकर भेज दिया। आप लोगों को याद होगा क्या कुछ हुआ था। और अभी चिकित्सा विभाग की ओर से एएनएम भर्ती मामले में कई अभ्यर्थियों की जांच जारी है, इसलिए स्वास्थ्य विभाग की ओर से जो पोर्टल है उसको ओपन नहीं किया गया है। इसी वजह से ये कहना है इस अखबार की तरफ से, इस वजह से एएनएम को अभी नौकरी नहीं मिल सकी। प्रदेश के कई जिलों की नवचयनित महिलाओं ने चिकित्सा मंत्री और विभाग के अधिकारियों को भी ज्ञापन दिया है, जिसमें उन्होंने बताया कि उनके दस्तावेजों की जांच पूरी हो चुकी है, उनको तो नौकरी दीजिए। हालांकि सरकार की ओर से रोजगार उत्सव में शिक्षा, स्वायत्त शासन, वन विभाग सहित काफ़ी जो विभाग हैं उनके अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया गया। उधर सरकार कह रही कि 1 लाख भर्तियों को हम करने जा रहे हैं, लेकिन दोस्तों विज्ञप्तियां नई भर्तियों की भी जारी होनी चाहिए जिससे बेरोजगार युवाओं को राहत मिल सके। अब देखिए कैसे ये सारी चीज़ें की गई थी, आप लोग देखें, ठीक है, आप लोग इस खबर को देखिएगा, ऐसे समझे बेरोजगारों का दर्द। तो देख सकते हैं कोटा उत्सव में बुलाया लेकिन नौकरी की गाइडलाइन नहीं। तो कोटा में देखिए क्या हुआ, कोटा में सरकार की ओर से रोजगार उत्सव का आयोजन हुआ। कोटा जिले में 235 अभ्यर्थियों को बुलाया गया, जिसमें 218 उपस्थित हुए थे, लेकिन 9 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिए गए, 9 को ही दिया गया। इसमें वन विभाग और अन्य विभाग शामिल है, जबकि शेष 209 को लेकर अभी तक सरकार के स्तर से कोई गाइडलाइन नहीं मिलने से बेरोजगार युवाओं को नियुक्ति पत्र नहीं दिए गए। ये कोटा की कहानी है। दूसरा, नागौर से 124 एएनएम्स को नौकरी का इंतजार। तो नागौर से भी 210 अभ्यर्थियों को बुलाया गया था 17 सितंबर को। इसमें शिक्षा विभाग, पशुपालन, सारे के सारे जो डिपार्टमेंट्स है, विद्युत निगम, स्वायत्त शासन, सांख्यिकी विभाग, लेकिन एक सौ चौबीस जो एएनएम्स हैं उनको नियुक्ति पत्र नहीं दिए गए। अलवर आप लोग देखें, हमारे ज़िले से चिकित्सा विभाग की ओर से बहत्तर अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। इनमें से उनहत्तर अभ्यर्थियों को रोजगार उत्सव में पहुंचे, जिन्हें काल्पनिक नियुक्ति पत्र दिए गए। ठीक है दोस्तों, और विधि और कार्मिक विभाग के तीन में से एक अभ्यर्थी पहुंचा और उसे भी काल्पनिक नियुक्ति पत्र दिया गया है। यह अलवर की कहानी है। सबको एक तरीके से काल्पनिक जो चीज़ें हैं वो की गई, वर्चुअल जो फ्रेम्स हैं वो यहाँ पर दिया गया, स्वागत किट दिया गया। और आप देखिए दोस्तों, जो सीफू के जो डायरेक्टर हैं, निदेशक हैं, वो क्या कह रहे हैं। एएनएम का परिणाम जारी कर दिया है, लेकिन होल्ड वाले अभ्यर्थियों की जांच जारी है। जांच पूरी होते ही सभी को नियुक्ति मिलेगी। ये ओपी थाकन साहब का एएनएम भर्ती को लेकर के कोर्ट है, बयान है। दूसरा यहाँ पर देखिए, नर्सिंग ऑफिसर और फार्मासिस्ट के अभ्यर्थियों का भी नवंबर दिसंबर महीने तक परिणाम जारी करने की तैयारी है। नर्सिंग ऑफिसर नवंबर, फार्मासिस्ट दिसंबर, इनके अकॉर्डिंग ये है, देख सकते हैं। विभाग की सभी टीमें लगातार जुटी हुई हैं। खेल कोटे में चयनित अभ्यर्थियों को की रिपोर्ट आने के बाद सभी को नियुक्ति दी जाएगी। किसी वर्ग के पदों में कोई कटौती नहीं की गई है, पदों में कोई कटौती नहीं की गई है। खेल कोटे की रिपोर्ट आएगी तो नौकरी दे दी जाएगी। बाकी नर्सिंग ऑफिसर और फार्मासिस्ट नवंबर और दिसंबर में परिणाम जारी करने की तैयारी है। ये ओपी थाकन साहब का बयान है। इसका मतलब समझे आप कि जो लिस्टें हैं, ठीक है, नर्सिंग ऑफिसर की और फार्मासिस्ट की। देखिए, नर्सिंग ऑफिसर की सूची अक्टूबर अंत में, अंत तक आने की पूरी संभावना है, ठीक है। हो सकता है ये छुट्टियां काफ़ी सारी आ रही हैं तो आगे कर दें। इस बयान को देखें तो ये तो कह रहे हैं कि भाई नवंबर और दिसंबर में हम जारी करेंगे, नवंबर में नर्सिंग ऑफिसर का और फार्मासिस्ट का कर रहे हैं दिसंबर में। हमारे अकॉर्डिंग लिस्ट अक्टूबर में आ रही है, ठीक है। तो ये ओपी थाकन साहब कह रहे हैं कि भाई हम ये सारी चीज़ें करने जा रहे हैं। रही बात एएनएम्स के पोर्टल की, तो देखो इसी सप्ताह में खुलने की पूरी संभावना है, ठीक है। बाकी तो आप जानते ही हो यहाँ पर अंधेर नगरी चौपट राजा का राज है। और ये आज का समाचार पत्र है, देख सकते हैं, तीन दस दो हज़ार चौबीस सीकर, पेज नंबर बाईस, राजस्थान पत्रिका, ठीक है। आप चाहें तो इन खबरों को भी देख सकते हैं। फ़ोटोज आप लोग देखें, इस अखबार में छपी फ़ोटो को आप लोग देखें, या पूरी की पूरी खबर को देख लीजिए अलग अलग करके, ठीक है ना। सारा कुछ देखिए आप लोग, ये खबर देखिए आप लोग, ठीक है।
तो ये है दोस्तों, ठीक है। ओपी थाकन साहब कह रहे हैं कि भाई हम ये ये चीज़ें कर रहे हैं, खेल कोटे के अभ्यर्थियों को भी नियुक्ति दी जाएगी, कोई कटौती नहीं की जाएगी। कल से एक मैसेज भी वायरल हो रहा था कि पंद्रह सौ पद ये कर देंगे और वो कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं है साथियों, ठीक है ना। जो कुछ होगा हम आप लोगों को टेलीग्राम पर ही पोस्ट कर देंगे, आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। और जो लिस्टें हैं दोस्तों, फार्मासिस्ट जो है वो नवंबर में आएगी, फार्मासिस्ट के जल्दी अनुभव पुनर्सत्यापन होने वाले हैं। इसके अलावा जो नर्सिंग ऑफिसर है दोस्तों वो हमारे अकॉर्डिंग अक्टूबर में आ रहा है, ठीक है, बीस के बाद कभी भी आ सकता है, ठीक है ना। तो ये जानकारी थी। बाकी आप लोग कोशिश करिए, आप घर बैठे मत रहिए। अब ये ना सोचे कि यार नियुक्ति जब मिलेगी जब मिल जाएगी। आप लोगों को कोशिशें करनी चाहिए, दिल को छोटा नहीं रखना चाहिए, हारना नहीं चाहिए, कोशिश करो यार आप लोग, ठीक है। ज्ञापन दे सकते हो आप लोग, अपने विधायकों से कॉल मैसेज करवा सकते हो, सीफू को, चिकित्सा मंत्री जी को कहलवा सकते हो। ये सारी चीज़ तो आपके बस की बात है, ठीक है, आपके हिस्से की बात है, आप लोग कर सकते हो ना, ये सारी चीज़ें हैं। बाकी राजस्थान पत्रिका ने आज प्रमुखता से इस खबर को छापा है तो अच्छी बात है, इस जानकारी को शेयर कर दीजिए। और ये खबर आप लोग देखना चाहें तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम को ज्वाइन करेगा। इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, व्हाट्सअप चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। तमाम जो आईडीज हैं हमारी उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।